तो आज मैं आपके लिए हरी मूंग की दाल से बनी हुई एक ऐसी यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ, जिसमें आपको दाल का भी टेस्ट मिलेगा और सब्ज़ी का भी। तो देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आज की रेसिपी को सुपर टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप भीगी हुई मूंग की दाल। तो मैंने एक कप दाल को दो घंटे के लिए पानी में सोक कर लिया था। आप चाहें तो ओवरनाइट भिगो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको डाल देंगे कुकर के अंदर, अच्छे से फैला देंगे। तो आज की रेसिपी में हम बना रहे हैं दाल और सब्ज़ी। तो इसमें हम कुछ और भी चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसको धो लिया है। अब इसके हम क्या करेंगे, ऊपर का जो पार्ट है, कैप है, इसको निकाल देंगे इस तरीके से। और टमाटर के साथ ही साथ मैंने क्या किया था, मैंने एक बड़े साइज़ के आलू को इस तरह से क्यूब में कट कर लिया था, बिल्कुल बारीक बारीक। बहुत बड़े बड़े पीसेस नहीं करने, इस बात का ध्यान रखिएगा। एकदम बारीक करेंगे। आलू को काटने के बाद में धो भी लिया था, साथ में ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ अदरक और दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक चौथाई हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार जितना नमक डालना है आपको इस टाइम पे डाल दीजिएगा। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। तो पानी हम इसमें इतना डालेंगे ताकि सभी चीज़ें पानी में अच्छे से डूब जाएँ। तो मैंने यहाँ पे मान लीजिए बड़े कप जो होते हैं ढाई कप डाल दिया है, अच्छे से मिला देंगे। और मिलाने के बाद लगभग चार पाँच सीटी आने तक पकाएंगे। चार से पाँच सीटी में आराम से पक जाएगा। आप चाहें चेक कर सकते हैं। कवर कर देते हैं, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे, अच्छे से पका लेते हैं। जब चार पाँच सीटी आ चुकी थी तो मैंने गैस को बंद कर दिया था, प्रेशर निकल गया, खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए दाल कितने अच्छे से पक गई है, चेक कर लीजिएगा। दाल मैंने फ्रेंड थोड़ी पतली रखी है क्योंकि मूंग की दाल ठंडी होने पे बहुत गाढ़ी हो जाती है, तो स्टार्टिंग में पतला रखेंगे तो बाद में आराम से ये थिक हो जाएगी। टमाटर भी अच्छे से पक गया है। टमाटर को ठंडा कर लेंगे, फिर छिलका हटा के इसको हम मिक्सी में डाल के पीस लेंगे, फिर हम इसको प्यूरी तरह यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर पक गया, दाल भी अच्छे से पक गई है, चेक कर लीजिएगा। अब चलते हैं दाल मसाला बनाने की तरफ। तो उसके लिए गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे हम दो बड़े चम्मच तेल या घी, जो भी आप पसंद करते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा फिर इसमें डाल देंगे हम तड़के के लिए आधी चम्मच जीरा, चार से पाँच लौंग और दो सूखी लाल मिर्च लिए मैंने, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो बारीक कटा हुआ लहसुन भी डाल सकते हैं, मैंने अवॉइड किया है। अच्छे से फ्राई करने के बाद में फ्रेंड इसमें डाल देंगे हम एक प्याज बारीक कटा हुआ, जिसको मैंने चॉपर में चॉप किया है, इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को इतना फ्राई करेंगे ताकि प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए प्याज को मैंने अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। आपको भी ऐसा करना अगर आप बनाते हैं तो। प्याज को अच्छे से फ्राई करने के बाद में अब इसमें जाएगा बॉयल किया हुआ टमाटर, इसको मिक्सी में डाल के मैंने पीस लिया है, अच्छे से मिला देंगे। टमाटर को हमने पका लिया, वो कच्चापन तो है ही नहीं इसके अंदर, तो उसको हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, और टेस्ट इस तरह से बहुत अच्छा आता है। अब क्या करेंगे, इसको हम दो मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे ढक के पकाएंगे। जब तक ये पक रहा है, आज की रेसिपी को सुपर टेस्टी बनाने के लिए हम तैयार कर लेते हैं सुपर टेस्टी क्रीमी मसाला। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है चार चम्मच दही और साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच दूध की मलाई।
दही से मिलेगा हमको हल्का खट्टापन और मलाई से मिलेगा क्रीमी टेक्सचर, जो कॉम्बिनेशन में बहुत अच्छा लगता है खाने में। अच्छे से मिला देंगे। तो बहुत नहीं मिलाना, बस हल्का सा मिलाएँगे। और बस हल्का सा मिलाने के बाद में अब इसमें ऐड करेंगे हम सूखे मसाले। तो यहाँ मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर और मेरे पास रखा था ये दाल मखनी का मसाला। इसका मैं वन एंड हाफ़ स्पून डाल दूँगी, डेढ़ चम्मच। अगर आपके पास ये ना हो फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं है। आप आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच सब्ज़ी मसाला मिला के डाल देंगे, उससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ में ऐड कर देंगे थोड़ी सी हींग, एक चम्मच कसूरी मेथी और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सभी चीज़ों को हम इस तरह से मिला देंगे ताकि सभी चीज़ अच्छे से ब्लेंड हो जाए दही और क्रीम के अंदर। और यहाँ पे सारे मसालों को दही और क्रीम में देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से मिला दिया है। काफ़ी थिक और क्रीमी मसाला बनके तैयार हो गया है। प्याज टमाटर अच्छे से पक गए हैं, हल्का सा भून लेंगे। और यहाँ पे हल्का सा भूनने के बाद में अब क्या करेंगे हम, गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे, क्योंकि हमने मसालों में दही यूज़ की है, दही फट ना जाए इसलिए हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे और जल्दी जल्दी हम सारे पेस्ट को डाल देंगे इस तरह से। और लगातार चलाते रहेंगे फ्रेंड जब तक जो मसाला है तेल ना छोड़ दे। लगभग तीन चार मिनट के अंदर जो मसाला है काफ़ी अच्छे से भुन जाएगा, तेल छोड़ देगा। और ये देखिए फाइनली जो हमारा सुपर टेस्टी मसाला है दाल मसाले का बनके तैयार हो गया है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए जब मसाला इतना टेस्टी बना है फ्रेंड्स, रेसिपी कितनी अच्छी बनेगी आप सोच सकते हैं। मसाला बनके तैयार हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम उबली हुई दाल। दाल पहले कितनी पतली थी और कितनी गाढ़ी हो गई है। हम क्या करते हैं, कई बार दाल को बहुत पतला नहीं रखते हैं, बहुत गाढ़ा बनाते हैं। ठंडी होने के बाद इसमें पानी ऐड करते हैं, फिर दाल का जो टेम्परेचर है, जो टेस्ट है, वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है। तो दाल को हल्का पतला रखेंगे, मसालों में मिलाएंगे, फिर वो अपने आप ही गाढ़ी हो जाएगी। तो ये देखिए कितनी मस्त लग रही है दाल हमारी। तो यहाँ पे अच्छे से मिलाने के बाद हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसको हम अच्छे से पका लेंगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स हैं दाल के अंदर आ जाए। और यहाँ पे हमारी दाल सब्जी मसाला जो है चार से पाँच मिनट के लिए इसको अच्छे से पका लिया मैंने। अब चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए क्या गाढ़ा बनाया दाल के अंदर और क्या कलर आया है मसालों का, एकदम थिक और क्रीम बनी है। रेसिपी ऐसी है कि जो कि पनीर को और दाल मखनी को भी साइड में कर दे, इतनी टेस्टी बनती है। अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ रेसिपी तो कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स, लेकिन अगर आपके घर में गेस्ट आने वाले हैं, आप इस रेसिपी को और टेस्टी बनाना चाहते हैं, तो मैंने एक बड़ा चम्मच देसी घी को मेल्ट कर लिया था। इसमें ऐड कर देंगे आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर। और ये काम हमको बिल्कुल लास्ट में करना है जब सर्व करना हो, जैसे दाल को तड़का देते हैं ना बिल्कुल वैसे ही। ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया गार्निश के लिए।
तो ये लीजिए फाइनली तैयार है बहुत बहुत शानदार टेस्टी, शानदार से भी ऊपर लाजवाब दाल मसाला सब्जी, जिसका टेस्ट इतना लाजवाब बनता है, जिसको आप रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा जिससे भी खाएंगे सबके साथ में उंगली चाटने वाली सब्जी बनती है। एक बार खाएंगे तो हर हफ्ते बनाने का मन करेगा। अगर आपको आज की रेसिपी, मेरी मेहनत पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को प्लीज़ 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 ढेर सारा लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि इस तरह की हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपी मैं आपके साथ में आगे शेयर करती रहूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। अभी के लिए take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.